गुड मॉर्निंग एवरीवन ये आपकी हिंदी की बुक है सुमेधा। आज हम चैप्टर 2 पढ़ेंगे। ये आपका चैप्टर 2 है, पंडित भोलानाथ। पंडित भोलानाथ बहुत भोले थे। वे छल कपट की बातें नहीं जानते थे। एक बार एक यजमान के घर भोजन करने गए। एक ब्राह्मण था जो बहुत ही सीधा साधा था। वह एक यजमान के घर एक भोजन करने गया। भोजन करने के बाद यजमान ने दक्षिणा में उन्हें एक बकरी दी। वे बकरी देते हुए बोले, महाराज, इसे स्वीकार कीजिए, यह आपके और आपके बच्चों के काम आएगी। एक परंपरा है कि ब्राह्मण को जब भोजन कराते हैं या भोजन कराते हैं तो उन्हें दक्षिणा देते हैं, या आपकी जैसी सुविधा आप या पैसा दे सकते हो। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, वो बकरी का बच्चा दान में दे रहे हैं। पंडित जी बकरी का बच्चा लेकर अपने घर चल पड़े। थो, थोड़ी देर चलने के बाद उन्होंने सोचा, यह बकरी का बच्चा थक गया होगा। यजमान के घर से जब निकले तो पंडित जी थोड़ी दूर चले, उनके बाद विचार आया कि बच्चा बहुत छोटा है, थक गया होगा, उसे थक गया होगा। ऐसा सोचकर ऐसा सोचकर बकरी के बच्चे को कंधे पर रखकर पंडित जी आगे चलने लगे। उधर से तीन ठग आ रहे थे। तीनों ठगों ने आपस में सलाह करके पंडित जी को ठगने की योजना बनाई। उनमें से एक ठग पंडित जी के पास आया और बोला, जैसे ही पंडित जी कंधे पे बकरी का बच्चा लेकर आगे बढ़े, उधर से तीन ठग, तीन धोखेबाज आ रहे थे और उन्होंने एक योजना बना ली कि पंडित जी को ठगा जाए। तो पहला ठग आता है और कहता है, राम राम पंडित जी, कहिए कहाँ से चले आ रहे हैं, अपने कंधे पर यह कुत्ता क्यों उठा रखा है? तो कह ब्राह्मण से क्या कहता है, राम राम, नमस्कार करता है और बोलता है, आपने कंधे पर यह कुत्ते का बच्चा क्यों रखा है? तो कुत्ता नहीं बकरी का बच्चा है। तो ब्राह्मण क्या कहता है, कुत्ता नहीं बकरी का बच्चा है। महाराज, अब मैं आपको कैसे समझाऊं, ध्यान से देखिए, बकरी का बच्चा नहीं कुत्ता है, विश्वास नहीं होता होता तो रास्ते में किसी और से पूछ लीजिए। तो जो ठग, पहला ठग था, पंडित जी को विश्वास दिलाने की कोशिश करता है कि वह कुत्ते के ही बच्चे को रखे हुए हैं और कहता है कि अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं, किसी और से पूछ लीजिए। पहला ठग पहला ठग चला गया। थोड़ी दूर चलने के बाद दूसरा ठग मिला। पंडित जी को नमस्कार किया और बोला, पहला, पहले के जाने के बाद दूसरा ठग आता है और वो पंडित जी को नमस्कार करता है और कहता है, पंडित जी, यह कुत्ता आपको कहाँ से मिला? बड़ा अच्छा है। अरे तुम्हें यह कुत्ता दिखाई दे रहा है या बकरी का बच्चा है? ठीक से दिखाई नहीं देता क्या? तो दूसरा ठग भी उनको विश्वास कहता है, अरे यह आपका जो कुत्ते का बच्चा है बहुत ही सुंदर है, बहुत ही प्यारा है। तो पंडित जी उससे कहते हैं कि आपको दिखाई नहीं देता, यह कुत्ते का बच्चा नहीं बकरी का बच्चा है। उसी समय महाराज आपको क्या क्या हो गया है, ज़रा ध्यान से देखिए, यह बकरी नहीं कुत्ता है, किसी ने आपको धोखा दिया है पंडित जी। फिर से वो उनको विश्वास दिलाने की कोशिश करता है पंडित जी को दूसरा ठग कि आपके कंधे पे बकरी नहीं कुत्ते का ही बच्चा है। अभी दोनों आपस में बातचीत करते रहते हैं, तभी वहाँ पे तभी तीसरा ठग भी वहाँ आ आ गया और बोला, पंडित जी आप पंडित जी आप ब्राह्मण होकर कुत्ते को कंधे पर बिठाकर घूम रहे हैं, आपका शरीर अपवित्र हो गया है, इसे छोड़कर पहले आप स्नान करने जाइए, अन्यथा लोग आपकी हँसी उड़ाएँगे। दो अभी बातचीत कर रहे थे, तीसरा भी आ जाता है और तीसरा ठग भी उन्हें विश्वास दिलाने की कोशिश करता है कि आप जो है कुत्ते के बच्चे को लिए हैं और कंधे पर रखे हैं ब्राह्मण होकर एक, तो आप जल्दी से जाइए, लोग आपकी हँसी उड़ाएँगे, इसलिए आप जल्दी से उस बच्चे को उतारिए और स्नान कर लीजिए। ठगों की बात सुनकर पंडित जी सोचने लगे, तीन तीन आदमी इसे कुत्ता बता रहे हैं तो यह कुत्ता ही होगा। इन इन उन तीनों की ठगों की बातें सुनकर पंडित जी के दिमाग में मन में विचार आने लगा, हो सकता है तीन आदमी बोल रहे तो सच ही बोल रहे होंगे कि ये बकरी नहीं बकरी नहीं कुत्ते का बच्चा है। यह सोचकर वे बकरी को, बकरी के बच्चे को वहीं कंधे से उतार कर यजमान के घर लौट पड़े। उनके दिमाग में बैठ गया था, तीन आदमी बोल रहे तो सच है, तो उन्होंने क्या किया, बकरी के बच्चे को वहीं उतारा और वापस यजमान के घर चले गए। यजमान के घर पहुँच पहुंचकर पंडित जी ने सारी बात कह सुनाई। सारी बात सुनने के बाद यजमान ने कहा, पंडित जी उन तीनों धूर्तों ने आपको ठग लिया, कुत्ता नहीं बकरी ही थी, आपको उनकी बातों में नहीं आना चाहिए। जब पंडित जी यजमान के घर पहुँचे और सारी बात बताई तो क्या कहते हैं, कप तो यजमान क्या कहते हैं, कपटी या ठग जो है वो तीनों ठगों ने या कपटी व्यक्तियों ने आपको ठग लिया, आपका बक, बकरी का बच्चा ले लिया।
पंडित जी ने अपना माथा पीट लिया। उन्हें अपनी बुद्धि से काम लेना चाहिए था। किसी ने ठीक ही कहा है, दूसरों की बातों में नहीं आना चाहिए। अर्थात सुनो सबकी, करो अपने मन की। पंडित जी उसके बस, उसके उपरांत पश्चात क्या करते हैं, अपना सर पट, सर पे माथा माथा पकड़ लेते हैं और फिर कहते हैं कि हमें दूसरों की बातों को, दूसरों की बातों में नहीं आना चाहिए। सुन, सुनो सबकी, करो अपने मन की। बच्चों, आपको इस कहानी में अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप गूगल मीट की क्लास में मुझसे पूछ लीजिएगा।